Hello everyone, welcome to Pie R Square. दोस्तों, आज के इस वीडियो में RRB NTPC 2016 के मैथमेटिक्स सेक्शन में आए हुए कुछ क्वेश्चंस को हम लोग करेंगे और क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन पर लिखा हुआ है, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। इसका बेहतर मेथड क्या होगा, इसका बेसिक मेथड क्या है, इसको हम ट्रिक से कैसे कर सकते हैं, इसमें हम स्मार्ट अप्रोच के साथ में कैसे कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देखेंगे। तो क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर लिखा हुआ है, एक भिन्न तथा उसके व्युत्क्रम का योगफल पाँच से एक बटे पाँच है, भिन्न ज्ञात करें। ये RRB NTPC 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है और आप लोग देख रहे होंगे कितना आसान है, देखते हैं इसका आंसर करना है। तो चलिए हम इसको ट्राई करते हैं। पहले हम इसको बेसिक मेथड से करेंगे। तो हम लोग मान लेते हैं कि भिन्न क्या है, माना भिन्न जो हो जाएगी हमारी वन बाई एक्स हो जाएगी, ठीक है। और इसका व्युत्क्रम यानी कि इसका रिवर्स क्या हो जाएगा, इसका रिवर्स हो जाएगा एक्स। क्या बोला गया है, भिन्न तथा उसके व्युत्क्रम का योगफल पाँच से एक बटे पाँच है, तो x one by x plus x equal to कितना हो जाएगा, पाँच सही एक बटे पाँच। इसको हम क्या लिख सकते हैं, पचपन पच्चीस एक छब्बीस बटे पाँच। तो ठीक है, इसको हम लोग लिख देते हैं छब्बीस बटे पाँच, छब्बीस बटे पाँच। अब हमको ये इक्वेशन सॉल्व करना है और हमें आंसर मिल जाना है। अब चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं, ठीक है। One plus x square upon x equals to twenty six by five, cross multiplication कर देंगे, फाइव यहाँ पे हो जाएगा, five plus five x square equals to twenty six x. Equation बन के आ गई five x square minus twenty six x plus five equals to zero. अब ये एक हमारा द्विघात समीकरण बन गया है, इसको हम सॉल्व करेंगे, एक्स की वैल्यू आएगी, हमारा फ्रैक्शन आ जाएगा, फ्रैक्शन जो होगा वो हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए इसको हम सॉल्व करते हैं। तो इसका हमारा एक मेथड है, उससे हम इसको सॉल्व करेंगे। पाँच इंटू पाँच है पच्चीस का ऐसा फैक्टर करना है, पच्चीस ऐसा फैक्टर करना है कि जो उसका गुणा हो वो तो पच्चीस आए, लेकिन जो उसका ऐड हो, जो उसको हम जोड़ें तो माइनस छब्बीस आए। तो minus twenty five upon minus one, minus twenty five और माइनस वन को अगर हम गुणा करेंगे तो पच्चीस आएगा, और इसको हम दोनों को जब ऐड करेंगे तो माइनस छब्बीस, माइनस ट्वेंटी सिक्स ये आ जाएगा, ठीक है। अब हम आप लोगों को द्विघात समीकरण के रूट्स कैसे निकाले जाते हैं ये पता होगा, उसी का एक मेथड है हमारा ये। तो माइनस ट्वेंटी फाइव अपान ये हो गया और माइनस वन हो गया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, अपान फाइव कर देंगे, अपान फाइव कर देंगे। ये फाइव अपान में क्यों हो रहा है, एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट होता है वो अपान में लिख देते हैं। तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट फाइव है, अपान हमने फाइव कर दिया। इसके बाद में हम इसका सिंबल भी चेंज कर देते हैं, तो फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो ये क्या हो गया प्लस फाइव, और ये जो हो जाएगा इधर चेंज होकर क्या आ जाएगा प्लस वन बाई फाइव, ठीक, plus one by five, plus one by five, क्योंकि ये इधर जाएगा, ये हम द्विघात समीकरण सॉल्व ही ऐसे करते हैं, इधर जब हम ले आएंगे तो ये प्लस फाइव हो जाए, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो जो हमारा ये हो गया, ये हमारा आंसर आ गया। अब यहाँ पे ऑप्शन में देखिए वन बाई फाइव आ रहा है, ऑप्शन में हम लोग देखेंगे तो ऑप्शन ए आ रहा है, ऑप्शन ए इसका आंसर हो गया, ठीक है। ये सारा इसका बेसिक मेथड हो गया। लेकिन क्या हमें इतना सब भी करने की ज़रूरत है, क्योंकि एग्जाम में क्या होता है कि RRB NTPC का जो एग्ज़ाम होगा, इसका जो प्रिलिमिनरी एग्जाम होगा, इसमें इतने टफ क्वेश्चन आते नहीं है। मैक्सिमम क्वेश्चन आप लोगों को आते रहेंगे। जो चीज़ें मैटर करेंगी वो होती है स्पीड।
तो हमें इतना बेसिक मेथड करने की ज़रूरत ही नहीं है, हम ऑप्शन से डायरेक्ट चीज़ें पिक करेंगे, ऑप्शन से हम पिक करेंगे। पहली चीज़ तो हमारा ऑब्जर्वेशन होता है, अगर हमें ये दिख रहा है फाइव वन बाई फाइव, पाँच सही एक बटे पाँच, ठीक है, तो तुरंत हमें समझ में आना चाहिए कि जो भी फ्रैक्शन होगा पचम पच्चीस एक छब्बीस बटे पाँच, ठीक है, तो अपान में फाइव जरूर आएगा, जो भी फ्रैक्शन ऑप्शन में दिया होगा अपान में फाइव आएगा। तो ये हमारा इसमें दिया है ऑप्शन ए, एक यहीं से क्लिक हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, यहीं से हमारा क्लिक हो जाएगा कि ऑप्शन ए इसका हो जाएगा। चलिए एक बार क्रॉस चेक भी कर लेते हैं। तो वन बाई फाइव हमारा फ्रैक्शन हो गया, इसमें क्या बोला गया उसका व्युत्क्रम, इसका अपोजिट कर दो फाइव, इसको जब ऐड हम करेंगे तो पचम पच्चीस एक छब्बीस, छब्बीस बटे पाँच, ठीक है, छब्बीस बटे पाँच हमारा ये भिन्न आ गई, ठीक है। तो हमारा जो ऑप्शन हमने जो माना था कि हमने जो ये ऑप्शन लेके क्रॉस चेक किया था, ऑप्शन ए वन बाई फाइव लेके जो हमने क्रॉस चेक किया था ये सही हो गया। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसका, option number A one by five. दो मिनट का क्वेश्चन नहीं था ये, दस सेकंड का क्वेश्चन था। आपको बेसिक भी बता दिया गया है, शॉर्ट ट्रिक भी बता दिया गया है, ऑप्शन से कैसे करना है ये भी बता दिया गया है, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोगों को सामने है, उसको आप लोग सॉल्व करने की कोशिश करिए। तो इस क्वेश्चन में दिख रहा होगा कि यदि आठ वर्ष की अवधि में अर्जित साधारण ब्याज मूलधन के बराबर है तो लागू की गई साधारण ब्याज की दर बताइए। इसमें हमको निकालना क्या है, आर दर, रेट हमें निकालना है, और दिया क्या गया है, टाइम, टाइम कितना दिया गया है, एट, एट ईयर्स, आठ वर्ष दिया गया है। और क्या बोला गया है इसमें, अर्जित ब्याज मूलधन के बराबर है, यानी कि एस आई जो है सिंपल इंटरेस्ट बोला गया है, साधारण ब्याज, साधारण ब्याज बोला गया है। तो एस आई जो है वो जो है प्रिंसिपल के बराबर है, मूलधन के बराबर है, साधारण ब्याज जो है मूलधन के बराबर है, ठीक है। तो अब हम लोगों को पता है कि एस आई सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला क्या होता है, साधारण ब्याज का फार्मूला क्या होता है, P R T by hundred, P R T by hundred होता है, principal rate into time upon hundred. तो एस आई और पी जो है ये बराबर हमें दिया गया है, क्वेश्चन में बताया गया है कि तो लागू की गई साधारण ब्याज की दर पूछा गया है, आठ वर्ष की अवधि में अर्जित ब्याज मूलधन के बराबर है, ये बताया गया है। तो हमको एस आई और पी प्रिंसिपल जो है बराबर कर देना है। तो P equals to P, R की वैल्यू कितनी दी गई है, आर की वैल्यू में निकालनी है, टी की वैल्यू कितनी दी गई है, एट अपॉन हंड्रेड, ठीक है। अब ये पी से पी हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, आर की वैल्यू हमारा यहाँ से क्या आ जाएगी, हंड्रेड इधर आएगा, एट अपॉन में आ जाएगा, हंड्रेड बाई एट। तो अगर इसको आप लोग सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ये हो जाएगा twelve twelve point five answer हो जाएगा। और ऑप्शन कौन सा, option number D, option number D हमारा आंसर हो जाएगा। तो देख रहे हैं कि कितना बेसिक क्वेश्चन पूछा गया है, ये ये सबको आएंगे, प्रीलिमिनरी एग्जाम में ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा ही नहीं जो आप लोगों को ना आए, लेकिन जो मैटर करेगी चीज़ें हमारी वो स्पीड मैटर करेंगी। ये इसका बेसिक मेथड इसे आप लोगों को बता दिया गया है, इतना सब केवल समझाने के लिए लिखा गया है, सीधे आप लोगों को यहीं पे लिखना था। एस आई और पी, इंटरेस्ट और प्रिंसिपल जो है बराबर था, यहाँ से कैंसिल आउट हुआ, आर में निकालना है, टी को यहाँ पे अपॉन में ले आना है, हंड्रेड को यहाँ पे ले जाना है, हंड्रेड बाई टी कर दिया, आंसर हमारा आ गया ये, ठीक। चलिए ये क्वेश्चन इसका ये हो गया, और अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर है, उसको देखिए और एक बार खुद से सॉल्व करने की कोशिश करिए।
चलिए, ये क्वेश्चन में दिया गया है, यदि बढ़ई ए और बी साथ मिलकर काम को करते हैं तो वे 10 दिन में काम को पूरा कर लेते हैं। ए बी से दुगना तेज है, बढ़ई ए अकेला कितने दिन में काम करेगा? इसमें पूछा गया है कि बढ़ई ए अकेले कितने दिन में काम को कर लेगा। एक कंडीशन जो दी गई है कि बढ़ई ए जो है बी से दुगना तेज है। दुगना तेज है मतलब कम समय में काम करेगा। तेज होने का मतलब कि कम समय में काम करेगा ना। बी अगर 10 दिन में काम कर रहा है तो ए दुगना है तो 5 दिन में काम करेगा। तेज होने का तो मतलब यही होता है जो आदमी तेज है वो कम समय लेगा किसी काम को करने को, जो आदमी ढीला है वो किसी काम को ज़्यादा टाइम लेके करेगा। तो यहाँ पर हम ये मानते हैं, पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है, यदि बढ़ई ए और बी साथ मिलकर काम करते हैं तो 10 दिन में काम को कर लेते हैं। तो ए प्लस बी अगर मिलकर काम करते हैं तो ये 10 दिन में काम कर लेंगे, एक इक्वेशन हो गया, ठीक है। दूसरा क्या दिया गया है इसमें, ए बी से दुगना तेज है। तो अगर बी किसी भी काम को टू एक्स डेज में कर रहा है, कितने दिन में कर रहा है, टू एक्स दिन में कर रहा है, तो ए उसको कितने दिन में करेगा, आधे टाइम पे, एक्स दिन में, क्योंकि दिया गया है कि दुगना तेज है। तेज है इसका मतलब कि टाइम कम लेगा, ठीक है। अब ये किसी काम को बी जो है टू एक्स दिन में करेगा, ए जो है एक्स दिन में करेगा, तो अच्छा एक दिन में कितना काम करेंगे? अगर ए किसी काम को एक्स दिन में कर रहा है, भाई समझो अगर कोई आदमी किसी काम को दस दिन में कंप्लीट कर रहा है तो एक दिन में कितना काम करेगा, एक दिन में एक बटा दस काम तो ही करेगा ना। उसी तरीके से ये देखो ना, ए अगर किसी काम को एक्स दिन में कर रहा है तो एक दिन में कितना काम करेगा, वन बाई एक्स करेगा। बी एक दिन में कितना काम करेगा, वन बाई टू एक्स करेगा, वन बाई टू एक्स। और टोटल ये दोनों मिलकर कितने दिन में काम करते थे, दस दिन में काम करते थे। तो दस दिन में जब मिलकर काम करते थे तो दस दिन में मिलकर काम करते थे, एक दिन में कितना काम करेंगे, एक बटा दस काम करेंगे। ये चीज समझो आसानी से, इसको समझो कि बी ए जो है एक्स दिन में काम को खत्म कर रहा है, बी जो है टू एक्स दिन में काम को खत्म कर रहा है, ए प्लस बी मिलकर दस दिन में काम को खत्म कर रहे हैं। तो ए अगर एक्स दिन में काम खत्म कर रहा है तो एक दिन में वन बाई एक्स काम करेगा, बी अगर टू एक्स दिन में काम को खत्म कर रहा है तो एक दिन में वन बाई ए और बी अगर मिलकर दस दिन में खत्म कर रहे हैं तो एक दिन में कितना काम खत्म करेंगे, वन बाई टेन दिन में। मतलब सबके एक दिन का काम निकाल के भाई जितना ए एक दिन में काम करेगा, जितना बी एक दिन में काम करेगा, उतना जो है दोनों का एक दिन का काम के बराबर हो जाएगा। ए का एक दिन का काम प्लस बी का एक दिन का काम बराबर दोनों का एक दिन का काम। अब इसमें कुछ करना ही नहीं है, अभी एक क्वेश्चन सॉल्व करनी है और आंसर आ जाना है। इसका एलसीएम देखिए, एलसीएम मेथड से करेंगे तो इसका एलसीएम टू एक्स हो जाएगा, यहाँ पे टू हो गया, ये प्लस वन हो गया, इक्वल टू क्या हो जाएगा वन बाई टेन। ये टू से क्या हो जाएगा फाइव हो जाएगा, और टू प्लस वन है थ्री हो जाएगा, थ्री को फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक। ये क्वेश्चन सॉल्व करना आप लोगों को आना चाहिए। टू से ये टेन कट गया, पांच बार कट गया, दो ए और एक जोड़ दिया जाएगा तीन, थ्री इंटू फाइव करेंगे फिफ्टीन, एक्स यहाँ पे आ जाएगा, एक्स इक्वल टू फिफ्टीन, यानी कि ए अकेला उस काम को कितने दिन में करेगा, फिफ्टीन डेज में काम करेगा। Option number B, option number B इसका आंसर हो जाएगा। तो देख रहे हैं ये 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है, ये RRB NTPC 2016 का क्वेश्चन है ये। तो कितने बेसिक और कितने आसान क्वेश्चन आ रहे हैं, थोड़ी सी मेहनत के साथ में सारे क्वेश्चन किए जा सकते हैं, एटलीस्ट मैथमेटिक्स में तो किए ही जा सकते हैं। बाकी मेहनत आप लोगों को जीएस में करनी रहेगी। जीएस और करंट अफेयर का जो पोर्शन होता है, सिलेबस दिया गया है, उसको आप लोग रेगुलर पढ़ते रहिए, एक दिन में चीज़ें नहीं होती हैं। चलिए ये क्वेश्चन हो गया, इसका आंसर हो गया 15। अगला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पर, उसको भी एक बार ट्राई करिए, वो भी 2016 में आया हुआ ही क्वेश्चन है।
तो इसमें हमें क्या ज्ञात करना है, क्वेश्चन में दिया गया है कि 28 के धनात्मक गुणनखंडों का मीन माध्य ज्ञात करें। ऑप्शन आप लोगों के सामने दिए गए हैं चौदह, नौ दशमलव तीन, ग्यारह, दस दशमलव पाँच। अट्ठाईस के धनात्मक गुणनखंडों यानी कि पॉजिटिव गुणनखंडों का माध्य मीन ज्ञात करना है। तो इसमें तो सबसे पहले हमें क्या निकालना होगा, इसमें तो सबसे पहले हमें अट्ठाईस का गुणनखंड निकालना होगा। अट्ठाईस का गुणनखंड क्या हो जाएगा, अट्ठाईस का गुणनखंड धनात्मक गुणनखंड क्या हो जाएगा, एक दो हो जाएगा, दो से कटेगा, तीन से नहीं कटेगा, ये चार से कट जाएगा, चार हो जाएगा, सात हो जाएगा, और सात के बाद में क्या फोर्टीन हो जाएगा और ट्वेंटी एट हो जाएगा। तो ये क्या है, ये, ये अट्ठाईस के धनात्मक गुणनखंड है। ध्यान रखिएगा यहाँ पे, चलिए अभी आपको आगे बताऊंगा। यहाँ पर हम वन को भी धनात्मक गुणनखंड मानेंगे। किसी भी संख्या का अट्ठाईस के अलावा उनतीस दिया गया है, तीस दिया गया है, अगर इसके धनात्मक गुणनखंडों की बात करेंगे तो एक जो है वो हमेशा इंक्लूड होगा। एक जो है सभी संख्याओं का धनात्मक गुणनखंड में आता है, एक हम यहाँ पर काउंट करेंगे। ऐसा ना हो कि आप लोग एक को छोड़ दें और जो धनात्मक गुणनखंड लिखे हुए वैसे लिख दें, दो, चार, सात, चौदह, अट्ठाईस, ये नहीं, ये गलत है। एक भी हमारा इंक्लूड होगा, एक को हम वन को इंक्लूड करेंगे तो अट्ठाईस के धनात्मक गुणनखंड कितने हो जाएंगे, one, two, four, seven, fourteen and twenty eight. अब इसको क्या ज्ञात करना है हमें, इसका माध्य ज्ञात करना है। तो चलिए फिर तो सिंपल है, अगर ये चीज़ हमने कर लिया तो फिर माध्य में कुछ करना ही नहीं है हमें। One plus two plus four plus seven plus fourteen plus twenty eight upon number of terms, कितने टर्म है, एक दो तीन चार पाँच छः, कितने गुणनखंड है, एक दो तीन चार पाँच छः, छः गुणनखंड है। बस सॉल्व करो इसको, इसको हम सॉल्व करेंगे अगर तो ये कितना हो जाएगा, इसको ऐड करेंगे तो चौदह सात अट्ठाईस अट्ठाईस दो एक तीन चार सात सात चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस और अट्ठाईस चौदह दूनी अट्ठाईस अट्ठाईस छप्पन, fifty six, fifty six by six, fifty six by six हो जाएगा। और इसको हम सॉल्व करेंगे नौ तो कितना हो जाएगा, fifty six by six, fifty six by six क्या हो जाएगा, नौ छः चौवन, ये हो जाएगा नाइन पॉइंट थ्री, नौ छः चौवन हो जाएगा दो, नाइन पॉइंट थ्री अप्रॉक्स आ जाएगा, ठीक है, नाइन पॉइंट सिक्स इसका जो आंसर हो जाएगा। ऑप्शन क्या है दिया, option number B, option number B इसका आंसर हो जाएगा। तो इसमें हमें जो जानने वाली चीज़ थी, जो ध्यान देने वाली चीज़ थी कि जो भी धनात्मक गुणनखंड होगा उसमें एक रहेगा, ऐसा नहीं है कि एक के बिना हम कर लें, एक हम करेंगे तभी हमारा सही आंसर आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ हमें यहाँ पे ध्यान देने वाली है। और एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली और बात है, ऑप्शन जो हमारा दिया रहेगा, ऑप्शन में हमारा वो ऑप्शन भी दिया रहेगा जिसमें एक को काउंट ना किया गया हो, यानी कि इसका सही आंसर तो ये होगा, इस वाले फैक्टर से हमारा सही आंसर आएगा, लेकिन कुछ लोग फैक्टर निकालने में ही गलती कर देंगे, वो एक को काउंट नहीं करेंगे। उनसे कहा गया है कि अट्ठाईस के धनात्मक गुणनखंडों का माध्य निकालना है, तो अट्ठाईस के धनात्मक गुणनखंड को बस इतना ही बोलेंगे वो लोग। उनके हिसाब से अट्ठाईस का धनात्मक गुणनखंड क्या हो जाएगा, दो, चार, सात और आठ। इस हिसाब से अगर सॉल्व करेंगे इसको आप लोग तो क्या हो जाएगा, करिए two plus four plus seven plus fourteen plus twenty eight upon number of गुणनखंड, नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, अपॉन फाइव कर दिया। इसको ऐड करो आप, फिफ्टी फाइव बाई फाइव यानी कि ये कितना हो जाएगा, इलेवन, इलेवन हो जाएगा। इलेवन देख रहे हैं ऑप्शन में दिया होगा कहीं ना कहीं, ये ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पर आप लोग गलत कर देंगे, इलेवन इसका आंसर नहीं होगा। जो समझने वाली बात यहाँ पर ये है कि धनात्मक गुणनखंड में एक को काउंट करेंगे तो इसका सही आंसर जो हमारा हो जाएगा नाइन पॉइंट थ्री, इलेवन नहीं होगा। धनात्मक गुणनखंड में वन को हमेशा काउंट किया जाएगा। चलिए ये इसका आंसर हो गया option number B nine point three. Next question आप लोगों की स्क्रीन पर, इसको देखिए और एक बार ट्राई करिए लगाने की। तो इसमें दिया गया है एक व्यापारी एक मेज जिसका अंकित मूल्य सात सौ पचास रुपये है को, अंकित मूल्य यानी कि मार्क प्राइस एमपी कितना दिया गया है सात सौ पचास रुपये को दो क्रमागत दस प्रतिशत और आठ प्रतिशत की छूट के बाद खरीदता है, यानी कि ये मार्क प्राइस है, इस पे दो बार उसको छूट दी जाती है। कितने कितने की छूट दी जाती है, दस प्रतिशत की और आठ प्रतिशत की छूट दी जाती है, इसके बाद वो खरीदता है। ठीक है, आगे क्या बोला गया है, वह पचास रुपये परिवहन पर भी व्यय करता है। ठीक है, यानी कि पचास रुपये इसमें और खर्च कर देता है, पचास रुपये जो है परिवहन का लगा देता है वो, ठीक है, ले आने ले जाने का खर्चा जो होता है वो लगा देता है परिवहन का। पंद्रह प्रतिशत लाभ कमाने के लिए मेज को कितने में बेचना होगा। ठीक, अब इसमें ये पूछा गया है कि पंद्रह प्रतिशत लाभ कमाने के लिए मेज को कितने में बेचना होगा। एक जो व्यापारी है उसका एक मेज खरीदता है जिसका अंकित मूल्य सात सौ पचास रुपये होता है, उस पर दो बैक टू बैक जो है उसको छूट दी जाती है, एक दस प्रतिशत की और एक आठ प्रतिशत की। उसके बाद पचास रुपये ले आने ले जाने में भी खर्च कर देता है। अब उसके बाद में उसको पंद्रह प्रतिशत का लाभ कमाना है, मेज को कितने में बेचे। ऑप्शन आप लोगों के सामने है। अब इसको एक बार हम ट्राई करते हैं, आप लोग इसको ट्राई करिए, इतना लंबा कुछ है नहीं और दो हज़ार सोलह में आया हुआ क्वेश्चन है ये, RRB NTPC दो हज़ार सोलह में आया हुआ क्वेश्चन है। थोड़ा सा लेंदी पड़ेगा, हालांकि ऐसा कुछ है नहीं, लेकिन जिनको मैथ नहीं आती है थोड़ा बहुत उनके लिए पड़ेगा, बाकी एक लाइन में क्वेश्चन सॉल्व होगा। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। क्या दिया गया है इसमें, सात सौ पचास रुपये मार्क प्राइस दिया गया है, दस प्रतिशत और आठ प्रतिशत की छूट दी गई है। ठीक है, तो सात सौ पचास रुपये इसका मार्क प्राइस है। इस पर पहली बार छूट कितने की मिली, दस प्रतिशत की, यानी कि दस प्रतिशत की छूट दी गई। इसका दस प्रतिशत कितना हो जाएगा, इसका दस प्रतिशत हो जाएगा पचहत्तर रुपये, यानी कि माइनस पचहत्तर इसमें से कर दिया तो कितना हो गया, माइनस पचहत्तर कर देंगे तो ये सिक्स सेवेंटी फाइव हो जाएगा। ठीक, एक छूट तो एक हो गई, दूसरी बार क्या आ गया है, आठ प्रतिशत की छूट, तो दूसरी बार इसमें आठ प्रतिशत की छूट दी जाएगी, आठ प्रतिशत। ये आठ प्रतिशत की जो छूट है इस पे नहीं मिलेगी, ये आठ प्रतिशत की छूट सिक्स सेवेंटी फाइव पे मिलेगी, ये ध्यान रखने वाली बात है। नहीं आप लोग इस पे आठ प्रतिशत की छूट निकाल के फिर आप सॉल्व करो, नहीं, दस प्रतिशत की छूट मिली तो छः सौ पचहत्तर रुपये हो गया। ठीक है, छः सौ पचहत्तर रुपये का खरीदना पड़ता उसको, लेकिन इसके बाद आठ प्रतिशत की भी छूट मिली। अब आठ प्रतिशत इसका कैसे निकालें, अब आठ प्रतिशत निकालने के लिए आप लोग आठ से गुणा करेंगे, सौ से भाग करेंगे, इतना सब करने की जरूरत है नहीं। आठ प्रतिशत निकालने के देखिए तरीका बता रहा हूँ आप लोगों को, टेन परसेंट माइनस टू परसेंट जो होता है वो आठ परसेंट होता है। इसका टेन परसेंट कितना हो जाएगा, इसका टेन परसेंट हो जाएगा सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव। ठीक है, अब टू परसेंट कितना होता है, टू परसेंट क्या होता है, इसका वन परसेंट क्या हो जाएगा, इसका वन परसेंट हो जाएगा सिक्स पॉइंट सेवन फाइव, तो टू परसेंट कितना हो जाएगा, इंटू टू कर दिया तो ये इसका टू परसेंट हो गया, यानी कि sixty seven point five माइनस छः दूनी बारह और point seven five into two कर देंगे तो डेढ़ हो जाएगा, यानी कि थर्टीन पॉइंट फाइव हो जाएगा। इसको इसमें से जब माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा fifty four rupees, fifty four rupees ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आठ परसेंट कैसे निकाला जाता है उसका तरीका बताया गया आप लोगों को। ऐसा नहीं कि गुणे आठ सौ से भाग देने इतनी करने की जरूरत नहीं, आठ परसेंट यानी कि ten percent minus two percent, ठीक है, ये इसका तरीका हो गया। तो आठ परसेंट की वैल्यू कितनी आ गई, अभी हम लोगों ने कितना निकाला, आठ परसेंट की वैल्यू जो आ गई माइनस फिफ्टी फोर, ठीक है। तो अब ये माइनस फिफ्टी फोर इसमें से माइनस फिफ्टी फोर कर देंगे, six seventy five minus fifty four करेंगे तो कितना आ जाएगा six twenty one, six seventy five minus fifty four करेंगे क्योंकि छूट दी गई ना, और आठ परसेंट की वैल्यू चौवन होती है तो इसमें से चौवन घटा देंगे, इसमें से जब चौवन हम घटा देंगे तो कितना हो जाएगा ये सिक्स ट्वेंटी वन, ये हमारा सिक्स ट्वेंटी वन हो गया, ठीक है। तो ये जो छूट की बात दी गई थी, छूट देने के बाद में ये जो है इतने लोग उतने हैं छः सौ इक्कीस रुपये का उसको खरीदना पड़ा, उसकी खरीद यानी कि कॉस्ट प्राइस उसकी कितनी आई छः सौ इक्कीस रुपये। लेकिन एक लाइन इसमें ऐड भी की गई है, इसमें क्या किया गया है कि वह पचास रुपये परिवहन पर भी खर्च करता है, देखिए ना पचास रुपये परिवहन पर भी खर्च करता है, तो वो भी तो इसी में ऐड करेंगे, प्लस फिफ्टी रुपीज़ परिवहन वाले ऐड करेंगे ना, प्लस फिफ्टी पचास रुपये, ये क्या, ये कौन सा है, परिवहन पे ट्रांसपोर्टेशन का है, जो ले आने ले जाने का खर्चा लगा था, ये भी इसमें ऐड कर दिया। तो अब इसमें अगर हम ऐड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा सिक्स सेवेंटी वन हो जाएगा, ठीक। सिक्स सेवेंटी वन जो है उसकी कॉस्ट प्राइस पड़ गई, दो बैक टू बैक छूट देने के बाद में पचास रुपये परिवहन लगाने के बाद में उसकी जो खरीद पड़ी कॉस्ट प्राइस पड़ गई छः सौ इकहत्तर रुपये। अब पूछा गया गया है पंद्रह प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए मेज को कितने में बेचना है, तो अब इस पर पंद्रह प्रतिशत का लाभ कमाना है, तो इससे आसान अब कुछ होगा नहीं। अब इस, अब इसको तो आप लोग सॉल्व कर ही लेंगे, सिक्स सेवेंटी वन इंटू एक सौ पंद्रह डिवाइडेड बाई हंड्रेड, ठीक है। अब एक सौ पंद्रह से कैसे डिवाइड करना है, इसको हंड्रेड से कर लेंगे पहले, हंड्रेड प्लस फिफ्टीन, ठीक है, हंड्रेड से एक बार डिवाइड कर लेंगे, फिर फिफ्टीन से कर लेंगे, अपॉन में इसको सॉल्व कर लेंगे। अगर आप लोग इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा ये, इसको आप लोग जब पूरा कैलकुलेशन इसकी सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा seven seventy one point six five, seven seventy one point six five यानी कि seven seventy two, seven seventy two इसका आंसर हो जाएगा option number D, option number D जो है इसका आंसर हो जाएगा, ठीक। तो इसमें कुछ था नहीं, इसमें दिया गया था कि एक बार दस प्रतिशत की छूट दी गई, एक बार आठ प्रतिशत की, दस प्रतिशत की छूट दी गई तो ये आ गया। अब इस पर आठ प्रतिशत की छूट दी गई तो माइनस चौवन हो गया, तो छः सौ इक्कीस उसका होना चाहिए था, लेकिन पचास रुपये ट्रांसपोर्टेशन का भी लगाया गया। जब पचास रुपये ट्रांसपोर्टेशन का लगाया गया तो छः सौ इक्कीस में से पचास रुपये हमने ऐड कर दिया, तो सिक्स सेवेंटी वन, छः सौ इकहत्तर रुपये इसकी कॉस्ट प्राइस हो गई, यानी कि क्रय मूल्य हो गया, ये ये क्रय मूल्य हो गया, ठीक है। अब पूछा क्या गया है इसमें, इसमें पूछा गया था कि पंद्रह प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए कितने में बेचना था, तो विक्रय मूल्य पूछना था, तो पंद्रह प्रतिशत का लाभ हम लोगों ने इसमें सिक्स सेवेंटी वन गुणे एक सौ पंद्रह अपॉन हंड्रेड, ये आप लोग कर लेंगे, इतना आप लोगों को आता होगा, इतना तो आना ही चाहिए, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर हो गया option number D six seventy two. Next question आप लोगों की स्क्रीन पर है, उसको भी आप लोग ट्राई करिए, लगाइए एक बार खुद से। तो इसमें दिया गया है कि कुछ संख्याएं दी गई हैं बत्तीस, बारह, तेईस, सत्रह, अट्ठाईस, पच्चीस और तिरालीस, फोर्टी थ्री, ठीक है। और इसमें यह कहा गया है कि इसमें उनतीस की जगह गलती से सत्रह लिख दिया गया है।
ये ये संख्याएं दी गई थी बत्तीस, बारह, उनतीस, सत्रह, अट्ठाईस, पच्चीस और तिरालीस, इनकी माध्यिका दी गई थी, लेकिन उनतीस की जगह गलती से सत्रह लिख दिया गया, ये सत्रह जो है गलती से लिख दिया गया है। अब परिवर्तित माध्यिका बताइए, सही माध्यिका क्या होगी, ये हमें बताना है। ऑप्शन आप लोगों के सामने दिया गया है। तो इस टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं उसमें हम क्या करते हैं, उस टाइप के क्वेश्चन में हम सबसे पहले इसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में करते हैं। पहले तो ये संख्याएं हम सही से लिख देते हैं, क्योंकि सत्रह जो है ये ये गलती से लिखा गया है, इसकी जगह पे क्या आना चाहिए, उनतीस आना चाहिए। तो पहले तो हम संख्याएं लिख देते हैं कि सही संख्याएं क्या होंगी। सही संख्याएं हो जाएंगी बत्तीस, बारह, तेईस, सत्रह की जगह पे हो जाएगा उनतीस, अट्ठाईस, पच्चीस और फोर्टी थ्री, तिरालीस, फोर्टी थ्री हो जाएगा। ठीक है, अब इस टाइप के क्वेश्चन में हम लोग क्या करते हैं, इसको असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में हम लिखते हैं। असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में पहले हम लिखते हैं। तो चलिए इसको हम असेंडिंग ऑर्डर में लिखते हैं, बढ़ते क्रम में इसको हम लोग लिख लेते हैं एक बार। ठीक है, बढ़ते क्रम में हम इसको लिखते हैं। ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव के बाद ट्वेंटी एट हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन हो जाएगा, ट्वेंटी नाइन उसके बाद थर्टी टू और forty three, thirty two forty three. ये हमारा इसको हमने कैसे लिख लिया, असेंडिंग ऑर्डर में लिख लिया। ये आप लोग देख रहे होंगे तो असेंडिंग ऑर्डर में लिख गया है। ठीक है, अब इसमें कितने टर्म हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, एन की वैल्यू क्या हो गई, सेवन। कितने पद हैं इसमें, सात पद हैं। तो इस तरीके से जो हमारा होता है, अगर एन की वैल्यू ऑड होती है, ये सात सात क्या है, ऑड है। अगर एन की वैल्यू ऑड है तो हमारी माध्यिका क्या हो जाएगी, हमको जो माध्यिका निकालना होगा, मीडियन जो हमको निकालना होगा, ये क्या हो जाएगा, इस कंडीशन में हमारी माध्यिका जो हो जाएगी वो हो जाएगी n plus one by two, यानी कि seven plus one by two वहाँ पद। इसको सॉल्व करेंगे, सात एक आठ बटे दो चारवां, चौथा पद, चारवां पद, चारवां पद जो होगा वो इसकी माध्यिका होगी। चार जो चारवां पद होगा, जो चौथा पद होगा, वो कहाँ देखेंगे, वो हम इस अरेंजमेंट में देखेंगे जो हम असेंडिंग ऑर्डर में हमने लिख रखा है। यहाँ से चौथा पद नहीं देखेंगे, एक दो तीन चार ये उनतीस लगा दिया, नहीं, जो हमने असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में रखा है वहां से हम चौथा पद देखेंगे। तो पहला पद, दूसरा पद, तीसरा पद, चौथा पद क्या है, अट्ठाईस, तो इसकी माध्यिका क्या हो जाएगी, अट्ठाईस। चौथा पद अट्ठाईस है तो इसकी माध्यिका हो जाएगी अट्ठाईस। इसका आंसर हो जाएगा twenty eight, option number D इसका आंसर हो जाएगा। ठीक, यहाँ पर एक चीज़ हम और समझते हैं, ये तो हमारा तब हो गया जब एन की वैल्यू ऑड है, सेवन है तब। ठीक है, अगर यही वैल्यू अगर हमारी इवन होती, अगर एन की वैल्यू हमारी इवन होती तब हम कैसे माध्यिका निकालते। चलिए यहाँ पे तो ऑड था तो हमने निकाल लिया, अगर एन की वैल्यू इवन होती तो हम कैसे निकालते, ये चीज़ हम देखते हैं। एन की वैल्यू आठ मान लेते हैं, इवन नंबर है, आठ दस जो भी हो इवन नंबर है, तब हम माध्यिका कैसे निकालेंगे। सो उस कंडीशन में हमारी माध्यिका का फार्मूला क्या हो जाएगा, ये आप लोग लिखिएगा, माध्यिका यानी कि मीडियन, इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, इसको आप लोग लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए। इसका फार्मूला हो जाएगा एन बाई टू और n by two plus वनवा पद, यानी कि ऐसी कंडीशन में जब n की वैल्यू इवन होगी तब दो माध्यिकाएं आएंगी, एक माध्यिका नहीं आएगी, दो माध्यिकाएं आएंगी। एक जो हो जाएगा n by टूवा पद हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा n by two plus वनवा पद। ठीक है, अगर ये इसी क्वेश्चन में देखो, अगर हमारा एक नंबर हम आगे और कुछ भी लिखते हैं, 56 मान लीजिए लिख देते हैं, ठीक है, तो अब n की वैल्यू 8 हो गई, 1 2 3 4 5 6 7 8 हो गई। तो इस कंडीशन में हमारा जो होता माध्यिका कैसे निकलती, यानी कि एट बाई टू, यानी कि चौथा पद, चारवां पद, और दूसरा एन बाई टू यानी कि eight by two plus one पांचवा पद। तो ये हमारा जो माध्यिका होती है, चौथा पद हमारा 28 है और पांचवा पद हमारा 29 है, ठीक है, 29। तो ऐसे केस में ये दो माध्यिकाएं आ जाती। अगर इवन नंबर है तो दो माध्यिकाएं आएंगी, ऑड नंबर है तो इसका तो फॉर्मूला आप लोगों को बता ही दिया है कि सीधे n plus one by two odd number. ये चीज़ ध्यान रखिएगा, एक क्वेश्चन 100% माध्यिका का आएगा आएगा, लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, जो कुछ भी करना है। इस टाइप के क्वेश्चन में से एक क्वेश्चन आप लोगों को मिलना ही मिलना है एनटीपीसी में, सारे शिफ्ट में एक क्वेश्चन मिलेगा। तो ये समझना बहुत जरूरी था, प्रॉपर डिटेल में आप लोगों को समझा दिया गया। दो टाइप के केस बनते हैं इसमें, एक जब होता है एन की वैल्यू जो होती है इवन होती है, एक होता है जब एन की वैल्यू ऑड होती है, ठीक है। दोनों केस में आप लोगों को समझा दिया गया है। तो एन क्या होता है, नंबर ऑफ टर्म्स, कितने पद होते हैं। तो ये इसका आंसर जो हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दो क्वेश्चन इसमें आप लोगों को बताए गए, इवन, इवन और ऑड वाले केस में। ये सारे क्वेश्चन जो भी हैं ये सब RRB NTPC 2016 के आए हुए हैं, RRB NTPC 2016 के आए हुए क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। तो अभी तक आप लोगों ने 5 क्वेश्चन कर लिए हैं और आपको अंदाजा लग गया होगा कि कितने हलवा क्वेश्चन आने वाले हैं, कितना ईजी क्वेश्चन रहने वाला है। मैथमेटिक्स में ऐसा कुछ आएगा ही नहीं कि जो आपको ना आए, बस चीज़ें जो मैटर करती हैं वो आपकी स्पीड मैटर करती है, क्योंकि आता सबको रहता है वहाँ पे, कौन कितनी जल्दी कर ले रहा है ये चीज़ें मैटर करती है। बिना गलती की हुए माइनस मार्किंग भी है तो हमें गलती भी नहीं करनी है, तो इसीलिए सारी प्रैक्टिस कराई जा रही है। एक बार आप लोगों को रिवाइज भी कराया जाएगा और होता रहेगा ये सारी चीज़ें। चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। आज हम लोगों ने RRB NTPC 2016 में आए हुए कुछ महत्वपूर्ण कुछ अच्छे क्वेश्चंस किए। ये सारे के सारे क्वेश्चंस RRB NTPC 2016 में आए हुए थे। तो इनको करने के बाद में आपको लग गया होगा कि कितने बेसिक क्वेश्चन आते हैं, बहुत ज़्यादा टफ नहीं आता। मैथमेटिक्स और रीजनिंग में ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आएगा जो आप लोगों से ना बने। बन तो सारे क्वेश्चन जाएंगे, लेकिन जो चीज़ें मैटर करती हैं वो होती है आपकी स्पीड। तो आप लोग डेली मॉक टेस्ट वगैरह देते रहिए और अपनी स्पीड को मेंटेन करते रहिए। अगले आने वाले वीडियो में ऐसे कुछ और महत्वपूर्ण क्वेश्चन, कुछ RRB NTPC 2016 या उससे पहले या और डिफरेंट शिफ्ट में जो क्वेश्चन आए रहेंगे वो आपके लिए मैं लेके आऊँगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि आने वाली फर्दर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे, और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करते रहिए।